Resham versus state of Karnataka का केस, जो कि पॉपुलरली जाना जाता है हिजाब केस के नाम से। इस केस पर supremecourt में लगभग 26 अपील्स फाइल करी गई थी और आज इस केस का फाइनली supremecourt ने फैसला किया। पर क्या वाकई supremecourt ने इसका फैसला किया? तो हुआ यूँ कि supremecourt की दो जज की bench comprising of justices Hemant Gupta and Sudhanshu Dhulia ने इस केस में स्प्लिट जजमेंट पास किया है। यानी दोनों जजेस के बीच में ये अग्रीमेंट नहीं बैठा कि आखिर इस केस का डिसीजन क्या होना चाहिए और अब ये केस एक लार्जर बेंच को रेफर किया जाएगा, जिसमें सीजेआई ऑफ इंडिया यानी डी वाई चंद्रचूड़ भी हिस्सा होंगे। मेरा सवाल ये है कि जब ऐसे इंपॉर्टेंट केसेस में स्प्लिट जजमेंट आने की चांसेस इतनी ज़्यादा होती हैं when you are making a two जज बेंच, तो आखिर जुडिशियल टाइम को बर्बाद किया ही क्यों जाता है और दो जज बेंच बनाई ही क्यों जाती है? अब इंडिया में तो हिजाब को सिचुएशन काफ़ी डाउटफुल है, लेकिन दुनिया में ऐसे कई देश हैं जिन्होंने अपना स्टांस बहुत क्लियर कर रखा है। फॉर एग्जाम्पल, फ्रांस में पूरी तरह से बुरकास को बैन किया जा चुका है और in fact several nations of Europe have also said कि फेस कवरिंग्स की जा सकती हैं, पर उन फेस कवरिंग्स को कभी भी पुलिस द्वारा रिमूव किया जा सकता है when the police is in doubt कि इन्हें एज अ डिस्गाइज यूज किया जा रहा है। वहीं अगर हम स्पेसिफिकली यूके की बात करें तो वहाँ पर हिजाब पहनकर आइडेंटिटी प्रूफ में फ़ोटो लगाना, जैसे कि पासपोर्ट में हिजाब पहनकर फ़ोटो लगाना अलाउड है, लेकिन हिजाब का मतलब होता है ऐसा कोई भी हेड स्कार्फ पहनना जिससे आपका फेस कवर ना हो। और यूके में भी पासपोर्ट में फेस दिखाना या किसी आइडेंटिटी प्रूफ में फेस दिखाना एक मैंडेटरी कंडीशन है। On the other hand USA जैसी कंट्रीज में ओवर एंड ओवर अगेन इस बात को होल्ड किया गया है कि किसी के रिलीजियस बिलीफ्स को अकोमोडेट करने के लिए किसी और व्यक्ति को अनड्यू हार्डशिप नहीं हो सकती है। साथ ही potential safety concerns like concealment of contraband की वजह से इंपॉर्टेंस दी जाती है यूनिफॉर्म न्यूट्रलिटी को। ये तो था हिजाब को लेकर एक इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव और आज supremecourt ने क्या होल्ड किया, लेकिन इसके आगे क्या होता है वो देखने वाली बात होगी।